बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गाँव में एक कुत्ता रहता था, जिसका नाम था चार्ली। यह कुत्ता बहुत ही विशेष था, न केवल उसकी खूबसूरती के कारण, बल्कि उसकी वफादारी और प्यारे स्वभाव के कारण भी। चार्ली का मालिक एक बुजुर्ग आदमी था, जो अकेला रह गया था। उसका दिन चार्ली के बिना अधूरा था और उसका दिल बहुत खुश हो जाता जब वह चार्ली के साथ समय बिता सकता था। एक दिन बुजुर्ग आदमी की सेहत खराब हो गई और वह अचानक होशियारी खो गए। उसके चारों ओर लोग चिंता से भरे हुए थे, लेकिन चार्ली सिर्फ उसके पास बैठा था और उसका हाथ चाटता रहा था। मालिक ने देखा और मुस्कराया, क्योंकि वह जानता था कि चार्ली उसके साथ है, हमेशा। बुजुर्ग आदमी ने चार्ली को गले लगाया और उसकी वफादारी की भरपूर तारीफें की। चार्ली ने अपने मालिक के साथ वक्त बिताना जारी रखा, उसकी सेहत सुधारते हुए। चार्ली ने न सिर्फ अपने मालिक की मदद की, बल्कि उसने उसे अपने साथ खुशियों और दुखों का साझा करने का एहसास दिया।